चलिए आज हम लोग आगे शुरू करते हैं कल थोड़ी सी क्या होती कल जैसे लाइट जानक से कड़ गए तो उसके लिए माफी चाहते हैं अब अगे लेकर आते हैं और एक बाद ध्यान दीजेगा अब कौपी कलम लेकर बैठेगा क्योंकि हम लोग साथ में अध्यन ध्यापन को जोड़ने वाली कल्पनिक रेखा क्या लाइट कि मैं प्रारम से बता दिया हो कि प्रिथवी पर जितनी प्रकार की रेखा है जितनी प्रकार की रेखाओं की बात करते हैं वे सबी रेखाए कल्पनिक रेखा होती है इसका क्या होगा इसका जवाब एकदम साफ है कि इसे ह ये आईशो थर्म के नाम किस नाम से ईसो तव से ऑईशिश कि यह होता है फिर्ट से बात है कि यह सवचत आप मान थान को जुरने वाले लिए विक रेखा को में भूद्ध कर प्रेखा या आई से उत्थर में रेखा के नाम से जाना जाता है इसलिए इसका जो उत्तर होगा वो चौथा बिकल्प सही है ठेक इसका बिकल्प क्या है चार सही है जैसे अप जुड़िये का अपने शविशातियों को सेयर करना ना भूलिएगा नौटिफिकेशन नहीं है न कि फ्रेंटल वर्षा किस कारण से होती है जवाब दीजेगा फ्रेंटल वर्षा किस कारण से होती है जबाब दीजेगा फ्रेंटल वर्षा किस कारण से होती है जब दीजेगा फ्रेंटल वर्षा किस कारण से होती है जल्ली जवाब दीजेगा फ्रेंटल वर्षा जो होती ह ऊप आज आज ओड़ुक्राउटी श्री सक्कडवन्दिय फोग्लाम होती तो यह होगा इसके उत्तर क्या होगा तभशा के बारे मिंजय होगा चक्रवाद तो तरह तो थैजबार के तरह सोगाल होता है तो सबस्क्रवार की सब्सक्राइब होगा है ठीक है और रिप्लाइश अपर कर दीजेगा सर हां यहां पर है विश्व्यापी तापमान का संभावित पैडाम क्या हो सकता है बताईए गम्हें पढ़ाया हुआ है आपको तो विश्व्यापी तापमान का संभावित पैडाम क्या हो सकता है जली जवाब दीजेगा जली जवाब दीजेगा विश्व व्यापी तापन का संभावित पढ़ाम क्या हो सकता है देखेगा सीधी सी बात है कि इस प्रश्ण को पढ़ना थो इस फिर से पढ़ेंगे कि आज इसके जश्ट बाद हमें दोसरी जौल लेनी है तो देखेगे 20 सदी में भूममंडली अस्त बढ़ेगा जब समूद्र जरस्तर बढ़ेगा आपकी क्या हैगी और आने से समुद्र रिखा दूबेगा अस्थान डूबेगा फसले प्रवाइद होंगी तो इस अभी ना काका राण ग्लेसियर पिगलना होगा मनिका ग्लेसियर पिगलेगी और इतनी समस्याय जर्म लेग तट्रेखा क्यों दू बज़े आएगा इस प्रकार आलाँ दीज और परिव्त शभी होगा क्या होगा अलाँ दीज ओ परिव्त शभी होगा है ठेख तो आप लोग जैसा जुड़ेगा अपने शभीषाथ्यों को शेर कर दीजेगा खास कर चाहिए बीऊ के के लिए के लिए डिया सबी के लिए और सुपर टेक्ट प्रामरी अपर प्रामरी दोनों के सेलवस के लिए यह हम आज आप से व्याख्यात्मा रुक्ष्य बात करते हैं आगे बढ़ रहे हैं लोग इस टॉपी को पूरा पढ़ लीजेगा अगले सक्षन की तरफ चलते हैं अगला है प्रिथवी से के उपर चार च्छत्रों में से सबसे कम उचाई किसकी है तो बताइए सबसे कम उचाई किसकी है यह भी सक्षन हमने पढ़ाया हुआ है अगर आप जानते होंगे तो बता लेंगे नाम है इस्ट्रेटर्स पिया बताइए क्या होगा इसमें क्या होगा इसके बारे माँ जानते रहेगा इसमें होता है ट्रोपोस्पेर का होता है ट्रोपोस्पेर को यह देखें यह मेसोस्पेर है यह ट्रोपोस्पेर है इस तो समताप मंडल है मद्ध मंडल है और छोब मंडल है तो सबसे पास क्या होगा छोब मंडल होगा छ इसम तरफ हो गाएं पहले चोप मंदर होगा नहीं अग्रेजी में नाम दिया है बस अब कुछ नहीं है इसमें कुछ झाएं ऑप स्थ नेम क्या है अंग्रेजी में दे दिया है ठीक है अरे क्लियर हो गया चली आगे बढ़ते हम लोग यहां तक कोई चमस्या कोई दिककत जी सही बतानों जी सही बताए अपने आप लोग जैसे जुड़ियेगा अपने सभी सायत्यों को सेर जरू कर दीजेगा यह सेर करना ना भूलिएगा ठीक हम आगे बढ़ते हम लोग अगे ट्रॉपिक तरब थोड़ा सा प्रशन जल्दी खतम करें कि इसके जश्ट बाद हम ल होगा इसने पूछा कि वायू के अगडान व कटारने की चमता कम जाती है जी नहीं अगर वायू के ताफ़ माहने बृद्धि नहीं दहस करने की छंता कम होने से उसके दाबमान में असर पड़ता है दूसरा निर्पेचादता को वाई को प्रति घंड मीटर से वक्त कहा जाता है जी यह गी गलत है निर्पेचादता को नहीं प्रति कहाता अगला क्या है प्रति 165 मीटर की चड़ाई के साथ ताप में एक सेलसेस कमी आती है हमने जाता है ऐसा छो मंडल में होता है इस प्रकार इसका उप्रति विकल्प चौथ अथवाई डी विकल्प इसका राइट है डी क्या है इसका राइट एंस्वर है ठीक समझ में आप लोग को या कोई दिक्कत कोई समस्य आपको हाँ अपनी सभी साथे को सेर जरू कर दिजेगा लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दिजेगा अप लोग तिरम आगे अगले टौपिक के तरह बढ़ते हैं अगला है मारा निमलिखित में से निमलिखित में से कौन सी घटना भूम अंडली तापन से सम्मंधित मानी जाती ह इस चलिशान बता यह लाइनो नीनो मोरीण दच्णिदोलन एलनव बता है क्या होगा लालीनो एलीनो दच्षडी दोलन यह सभी एक ऐसी जल्वाई परिवर्तन का कारण है जब इनका जन्म होता है तो पूरी दुनिया का तापकरम बदल जाता है पूरे वर्ल्ड का तापकरम बदल जाता है किसका पूरे वर्ल्ड का और यह सब अगर देखा जाए यह सभी कहा प जो एल नहों कहते हैं अगर इनकी बात करें इनका जन्म कहा से होतं है अगर आपको पड़ना अगर समझना है तो हम इसकी व्यक्ठया कर दें नहीं पड़ना अगर लालीनो इनको पढ़ेंगे एक लंबा कॉंसेप्ट है यह बहुत छोटे में नहीं बता जा सकता लालीनो कैसे एलीनो कैसे है यह अब आप देखेंगे दच्छड अमेरिका महादूर देखेंगे उसके जो पस्चमी किनारा है पस्चमी किनारे पे एक्रडोर अपने आलीनों कहते है यह घटना दच्छणी दोलन क्यालाती है यह काफी लंबा कॉंसेप्ट है यहां पे समझाना काफी मुस्किल है इसे इसा की बेटी के नाम से जाना जाता है जब यह आता है पुरी दुनिया का तापकरम बदल लेता है पूर्य वर्ड का तापमान बदल लेत कि पवनारेख क्या निरूपीद करता है है फवन प्रचोःओ पवनाकंड फवन्दा फवंता क्या होता हैं है तो है एक विए प्रेशोग समय क्या निरूपीद करता है कि रूपित रूपित करता है एक कि रुपित कि तो लूप के निसाँ टोल रुपित पर होता है इस वेची के बारे आपको बता जाते हैं तो यहां पर दोल्डरम के बारे में थोड़ी सी बात आपको अस्प्रस कर दूँगा थोड़ा सा ध्यान से दिखिएगा डोल्डरम क्या होता है कि आप लोग को थोड़ा सा जानना चाहिए आप मैं बैक्ठा करने जा रहा हूं ध्यान समझेगा वरना समझ में नहीं आएगा आप वीडियो लाइक करें ना करें से जरू कर देगा अपने शविशातियों को देखें हम यह अमने प्रिथवी बना दिया ध्यान समझेंगे तभी कॉंसेप्ट के लिए रहोगा यहमारी प प्रिथवी पर दो बाते याद रखेंगा हवा चलती कैसे है पहले आपको यह तो पता ही होगा कि हवा कैसे चलती है हवा मेंसा उच्वाइदाप से निम्नवाइदाप की तरफ चलती है हवा मेंसा उच्वाइदाप से लेकर निम्नवाइदाप की तरफ चलती है यह आप ज ऐसे चलती है अपने एक स्रमाहन का नियम पड़ाओगा जानते हैं उसी आधार पर हम लोग इसे हल करने का प्रयास करेंगे ठिक सै उस्टेम लोग हल करने का प्रयास करते कैसे दिखेंग कि यहाँ पर एक बाउल्टिम आपने में पानी ले लिया तो जान समज़ेगा ये हमने पानी ले लिया अब नीचे अगर हम आघ जलाते हैं जम नीचे आघ जलाते हैं पानी कैसे गरम होता है? पता है? ध्याल देखेगा हाँ मैं समधार हो, ध्याल समझेगा जब यहाँ पे हम नीचे आHA traffic जलाते हैं तो होता क्या है? यहां पर जब गर्म होता है तो यह तो यहां पर नीचे आट जला दिया जाए और इस पानी में उपर उपर गर्म है जब पर पूरे पानी का थापमा एक जैसा न हो help पर दिखते रहे देखते हैं तमारे पिती पर यह जीज्जीरी निक्री elementosaire पांच डिग्री उपर, पांच डिग्री नीचे सूर कहीं भी किसी भी स्थिति में होती है तो यहाँ पे सूरिया थब सबसे ज़्यादा मिलता है जब सूरिया थब ज़्यादा मिलेगा तो क्या होगा, यह अस्थान गर्म होगा जब गर्म होगा, इनके संपर्क में जो हवा हैगी वो गर्म होगी गर्म होने एक बाद हलकी होगी हलकी होने एक बाद उपर उठेगी बाद ध्यान दीजेगा कि मुमद रेखा कि पांच 책 पर, पांच दिगर नीचे आने के बाद ठीक, क्या होगी? हवा हलकी होकर उपर उठेगी उस अस्थान को घिरने के लिए इधर से हवाई चलेगी तो यह अस्थान क्या हो जाएगा एकदम सांत हो जाएगा इसे सांत पेटी या डोल ड्रम के नाम से जाना जाता है याद कर लीजेगा लिख लीजेगा कि भुमत द्रेका से पांच डिगरी उ छी जो फती है उसे डोल ड्रम कहते है क्या डोल ड्रम कहा जाता है असी दोल ड्रम होता है क्या यह सांत पेटी के नाम से भी जाना जाता है तोब आये आप यह आप प्रश्न की तरफ प्रश्न occasionally कै game कार पाई जाते है कडि बढ़ को अंगरे जी में कहते हैं कि इसे पेटी भीए लोग कहते है दोल ड्रम कि अब बताई काम मिलता है भुमद्रेखा पर धुरूपर कर्ग पर यह मिलेगा का मधुत रिखा के निकटी को सब क्लियर कॉसेट के लिए हैं नहीं कॉसेट के लिए इस चीज की इनसा ठख लिजेगा यह आपके काम आ जाएगी यह जो है यह आपके मैसा काम आगे बढ़ें अगला पश्ण है नॉम्बर 2007 में निम्लिखित में से किस तुफान ने बांगला देश पर हमला किया बताएगा किस तुफ क्य Etni आपके सी डर है तकर सी डर होगा हैं ठिक अ आगे बढ़ रहे हैं अगलर पश्ण की तरफ अ कि अ जबाब दीजेगा कि यहाँ पे दो बाते हैं यह बिकल्ब के इसाब से अगर देखा जाए तो आप आसानी सुत्तर देश सकते हैं वहाँ 200 किलो मेंटर तक तो बिरल है मतलब संगन में है उसके बाद बिरल है क्योंकि 1600 किलो मेंटर के उचाई तक वाई मेंडल में गया सो कड़ मिलते हैं लेकिन उपर जाने के बाद गया से हलकी हो जाती है इसलिए इसका उप्विक्त उत्तर होगा 200 किलो मेंटर ध्यान दीजेगा यह थोड़ा सा बिवादी प्र में यह पूछ दे कि हमारे मडल में सबसे जदा भारी मातरा में किस मंडल मिलती है उसका कारण क्या है ग्राप्टेस्टेशनल फौर्स है प्रिवी होते हैं अपने आसपास मंडल को अपने गुर्तवा करसार सकती की वजह से खीच कर रखती है इसलिए मंडल वाई मंडल हमा सब्सक्राइब कर देंगे हैं चलिए बहुत धन्यवाद आप लोग का यहां पर देखिए एली नो होता है एली नो प्रगट होता है इसके बारे में काफी लंबा कॉंसेट है लेकिन हम आपको पूरा बताते हैं यह कैसे आता है आईए इसके बारे में आप दो मिनट का समय लेंगे तीन मिनट का तक हम मैप ढूर सके उस मैप के अधार पर आज हम आपको एक से टापिक बताएंगे जो आपको साइब कहीं मिला होगा ठीक है कि मॉपां होगा हम एक ग्रीफ ऑपलुक है इसमें वल्ड मेंफ है कही इसे में वल्ल्ड मेंफ होगा इसमें वॉल्ड मेंफ होगे कर भतारी कि विप इसमें एक देख रहे हैं वर्ल्ड मैप आपके लिए हैं हुँ है एक मिनटे यह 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 अफ्रिका का ही है लिए लोग समझार पुरी जिन्दिगा पे लोनों नहीं भूलेंगे एक मिनटे अप लोग समय दीजे यह टर्न कैसे होगा यह रूट चेंज कैसे होगा इसका नहीं होगा मैं एक मिनटे हां यह पीज नमबर के पे है पेज नमबर 30 पेज नमबर 30 पे एक बड़केम दिखा रहे हैं अपको एक मिनटे केम दिखा रहें अपको एली नो पूरा समझा रहे हैं कि अज़िए कि एक मिनटे केगा अपलोग थोड़ा से ध्यार रखेगा दसले बिश्व का मैप लेना है नहीं हमें लगता है वर्ल्ड का मैप मुझे ड्राई करना पुड़ेगा क्या कि यहां पर है वर्ल्ड का मैप कहा गया कि वर्ल्ड मैप दिखी जल्दी से नहीं दिख रहे है एक मिनटे के गगा एक मिनटे के गगा मैप मैप आप अगया खुल गया आपको पूरा मैप पर अधन करा के बताते हैं कैसे होगा कि इंपोर्ट जाने दीजिए एलीनो क्या है एलीनो जब आता है तो पूरे बिश्ट का ताप्मान बदल देता है यह बहुत ही महत्यों टॉपिक कर आप पर समझ लेंगे तो पूरे जीवनकाल आपके लिए काम देगा सबसे बड़ी बात एलीनो के साथ साथ दच्छनी दोलन क्या होती है उसको चुआ है कि दच दोलन क्या होता है दच्छनी दोलन में एक बात और आपको देखने मिले जएगा लीनो लालीनो क्या होता चारिक कभी जब हमारे यहां तमप्रेशर बदलता है यह जब गर्वी के phसल वोय जाती है तो वहां पे कहतने हैं कि इस बार बार करते हैं आइए हमारा विश्ट का मैप खुल चुका है कि कहां गया जी कि यह है कि यह है कि यह है कि नहीं कि एक मिनुट रहा है लेकिन यह है कि यह है यह भूम नहीं रहा है कि मैं इसको चिला रहा है किसे भूमें गया यह है यहां से मतिया राइट ऑनक learns का थे इसलिकξे बढ़ायं वह नहीं है वो नहीं है यह यह मैं फी नहीं खुला है व्रड का में फिने कुल खुला है अब देख हैं इससे संजह को अगर आप इस मैप में समझ सकते हैं तो समझा अंजी से शमाज पा रहे हैं कोई बात नहीं चोड़े डिस्टे को चलिए अगी देखते हैं अपको है है हम लाश्ट में कुछ हाथ नहीं लेगा किल लोगे दुछ फेस बिल्लें नहीं जो किनारा होता है वहाँ पे होता है हमारा चिली देश है उसी चिली के देश पे जो हमें बसकाफ बनाने का परास एक बार करना चाहिए रोख करना चाहिए अंदर तर चाहे कुछ भी हो व्यलका मद्रा करते हैं एक बार अब यह होगे अब का ठीक थोड़ा सा गर्वड बनेगा चिंदा ना गरिएगा प्लू ठीक है चलिए मानाई विष्का मैप है एक अधार बुच्किला को समझाने के हमने बना दिया ठीक है यहां पर दिखेगा आई हम लोग देखते हैं यह यह उत्री इमेरिका दच्छण इमेरिका यूरोब एशिया अफ्रिका महादीब आश्टलिया महादी प्रादीब तो यहा यहां पर इसलिए होता है यहां पर दुनिया का तापकरम बदल जाता है होता क्या है कि हवाएं इधर से इधर की तरह बाती है यहां पर अट्लांटिक महासागर यहां पर दच्छण सागर यहां पर प्रशान्त महासागर और यहां पर अस्टलिया महादीब अब क्या होता है हवाएं के रुख वीपरी दिस्था में हो जाती है और हिंद महासागर का हिंद महासागर जो यहां पर हमारा हिंद महासागर तरब हवाओं कर उल्टा हो जाने S었는데 जो हमारे यहां आदरूपी हवा बर्सात के मौसम में वर्सा करती थी अधूर न करूसा न कर के प्र उसी वज feud का अगे वड़ते हैं तो यह इलिन रहसात होता है अब आपको समय में आ गया यह प्रत्षान्त महासागर के ओपर प्रगट्या जैसा मैंने प्रशान्त आगर उपर और उठ्नी अमेरिका महाद्वी पस्ची में जन्म होता है इस dłशनी तरह बढ़े मुंदहें से जहन बढ़ें त्रहका क्या मोंत करता है ओड्शोन परत क्या मोंत करता है लाति है जिस वेट की ऐस पन चाहिक परफभइंगे इंफ्रारेट केमें परावैगनी केमें खेड़ केमें क्या आशोश सित करता है कि अपने यह आप पहले से जानते हैं तो यहां पर दिखिए कि उजन परत क्या होती jeito यह समताप मंडल में एक और यह कहां पाई जाती है समताप मंडल में समताप मंडल में जो पाई जाती है इस समताप मंडल को इस प्रकार यह परावेगनी केड़ने होगा एक प्रशनावर है सबसे खतरनाक अल्ट्रावालेट रेश कौन सी है तो सबसे खतरनाक अल्ट्रावालेश कौन सी है सी है यू वी सी सबसे ज़्यादा खतरनाक होती है ठीक और सिपसी से लगातार तोड़ी लेगी है अग्याद रगले पश्चनी के तरफ हवा के तेजि वेक्स से बने तीले तीलों को क्या कहते हैं हवा के तेजि वेक्स से बने जो तीले होते हैं उन्हें क्या कहते है यह विडियों के लिए है सुपर्टेट के लिए दोनों के लिए है हाई सब की पीड़े नटेवे को मिल जाएं हमारे टेली गराम पर टेलेग्राम फिस्टॉल करेगा बिर बिना सम्सक्राइब जुडएगा इलें मि cowardly के सत्त यहां पर हवा के तेज व्यक्स और को क्या क्या तरह दिजेगा हवा के तेज म maior नियुक्ते हाइश हर तtechn हमादाน नहीं ता यह दोनों फेचश के रंते हैं और यह हवा के तेज dirigud से बनता है यह दोनों ब्रिंग स्रिंग गवर यह सभी हिमनद में ग्लैसियर बनते हैं यह पढ़ेंगे जोग्राफी प्योर जोग्राफी तो आप हम लोग देखेंगे लेकिन यहां पर मरू टिब्बा में ड्यून बनता है ठीक है तो मरू टिब्बा याद रखेगा ड्यून कहते हैं उसे मरू टिब्बा अगले परशनी की तरफ हम अग्रिशर होते हैं अगला परशन हमारे है वाई में ऑक्सीजन का पचिस्ट कितना होता है बताईएगा हवा में ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो कितनी है तो आप इसका जवाब क्या होगा यह और इन दोनों मिला के लगबग वाई मंडल का निन्याने परसेंट गैस ऑक्सीजन और नेट्रोजन का मिला कर बंती है ठीक है अरगन जो सुनों तिन परसेंट जी अगर लिखना चाहें तो लिख लिजे अगर आप लोग को लिखना है तो 08 परसेश्य टाक्र है यहां पर ओटू जो है आगल को कितना है गीज़ दसम लौ नौ पांच पर सेंट फिर आरगन आता है पर जिरो दसम लौ 9 परसेंट फिर क्या आता है सी ओटू आता है दिस पर यह कितना हैगा जिरो दसमलो 0 3 उसके बाद आपको लिखना है लिख लिए गा नियोँ लिख लिएगा जीरो दस्मलों जीरो जीरो युरो आट परसेंट नियोँ हाँ नियान हीलियम है जीरो दस्मलों जीरो जीरो पांच परसेंट हिलियम है आपका थेक ओजोन का थेक इसी तरह है बस इतना आपके लिए महत्रपूर्ण है चाहिए इसके शॉट कर लीजिएगा आगे बढ़ते हैं वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती हमने पढ़ाया था अगर आ कि अगरे बताईएगा और आपको बैताल लगेगा शेयर कर दीजेगा बैताल लगा लाइक कर दीजेगा लाइब होनेगा मैं सब पहले सुचन आपको अपने टेलिग्राम पर देता हूं कि हमारे लाइट की दिक्कत इस वजे से हमें थोड़ी से दिक्कत हो दिखावाएं क सम्ताब मर्म नहीं आएंगा दिखे-गा समताव मंडल में तो आपको पाई जाती है ऊजोन परतल लेकिन में बैसे मांडलो जाती है पिर छोब मंडल में मौसल समंदित सभी गद्विदियां होती है मौसससमद्र क्या होती है सभी जो गद्विदियां कड़ती है बाई मंदल बहारें हवाजिक कम पढ़ जाती है मौससमद्र घ्द्विद्र उपर जाने पर तापमान कम होता है इसका अधर आयन मंदल होगा आ and होगगा लोग अगले परत्रम की तरफ ॥ त पिठिवी की सता से सबसे दूर वातावाणी परत को क्या कहते है अभी जश्ट मैंने बताया जो पिठिवी के सबसे दूर जो वातावाणी श्रता है उसे क्या कहते हैं उसे हम बहिर मंडल कहते है बहिर मंडल कांज सुनने वाला नहीं उसे हम बहिर मंडल कहते हैं क्या कहते हैं बहिर मंडल के नाम से जानते हैं समताप मंडल दूसरी आती है मध्य मंडल तीसरी आती है आइनिक मंडल चोथी आती है पाचवी आपकी आती है क्या बहिर मंडल आता है ठीक है जी जी ट्रोपो स्पेयर इनो स्पेयर हाँ मेसो स्पेयर फिर एक स्पेयर ठीक है और कि मत अगे मुत आगे मिन है भी अग्ला पर्शना आपके सामने जों परत का अचल ऑचना किस कारण से होता है जालन खुत बिदन थिमान इ竹र्मी कियरे टारी और कर डिंभी किस से होता है और उजों परत का मैंने जयर माने ओट्रiał लेέर का कैसे होता है कि मताइए जवाब साफ है जिसे हम CFC कहते हैं क्लोरो फ्लोरो कारआए एक ही स्थियोगिक है यह क्या है यह एक योगिक है कैसा यह है यह केवल कारबन, क्लोरीन, हैड्रोजन, क्लोरीन परमाड़ों से बनता है CFC का इस्तिमार रिफिजेरेटर में खासका प्रोग क्या जाता है ठीक है और ओजोन बिसेस कर रहे युगदान देखते हुए CFC गोसों को इस पर रोग भी लगा जाता है आगे बढ़ रहे हैं उपोस्ण उच्चदाप के कड़ बंदों को और क्या पुकारते हैं बताएए अगे इसको ध्यान समझते हैं ठीक है इसको ध्यान से समझते हैं ध्यान समझेंगे आपको पूरी जीवन काल भूलेगा नहीं आईए ध्यान से यह हमारी पिछिभी है अभी मैंने आपको डोल ड्रम पढ़ा था आपको डोल ड्रम याद है डोल ड्रम को उदर पहले बता था जुन्होंने स्कार्टिंग से क्लास लिया होगा उनको पता होगा यहां पे 0 से 5 डिगरी उपर 5 डिगरी नीचे एक पेटी होती है जिसे हम क्या क हैं चाहिते हैं होता है और आप 15 क्या करता है मेरी बात को ध्यान समझेगा ध्यान से एकडम बढर को कि आपके तब में पानी बहारा आथा है आपके तब में ध्यान सुनिएगा आपके टब में पानी भरा हुआ है क्या भरा है पानी उस पानी में से अगर आप एक मग पानी निकाल लेते हैं तो क्या होता क्या वाँ जगा बन जाती है जी नहीं जैसे टब से आप पानी बाहर निकालते हैं तुरंट उसके जगा को घेर लिया जाता है उसी प् थान ध्त पेटी का निर्माब होता है रिकिन यह हवा गर्म होने के बाद उपरूथने के बाद जाके बैठता यह कहां बढ़ती है ध्यान से दिखेगा हवा यहां से उपर उठने के बाद तीस दे टीश से पैंटिस डीगरी पे जाकर बैठेगी कैसे बैठेगी एक बाद ध्यान से देखेगा एकडम ध्यान से देखेगा मैं आपको पूरेém डौंट किरें करूंगा अग Stress करें और अगद जैने के दुकर औरता हो गई यह उपनत जा रहे हैं यहां से हवा उपर चली लेकिन उपर जाने के बाद क्या हवा कहीं बैठेगी जी हाँ यह उपर हवा जा रही है यह हवागी कहा बैठेगी 30 से 35 बैठ रही ध्यान दिजेगा यह 30 से 35 डिग्री पे मतलब मैं इसको प्लेस अपार्ट पे कर दिया जीरो डिग्री मतलब यह भूमद रेकर हो गया यहां से हवाँ उपर उठी उपर उठी बैठेगी बैठने बाद क्या होगी ध्यान देखेगा बैठने के बाद 35 से फिर जीरो के तरफ जाएगी क्यों यहां पे low pressure बनेगा यहां पे high pressure बनेगा कैसे बनेगा ध्यान देखेगा जब यहाँ हवा गर्म होगी यह सता गर्म होगा गर्म होगा तहां पर यहां पर मैं इसी को plane में बनाया हूँ जब सत्य प्रिफिवी की गर्म होगी यहां से हवा ठंड गर्म होने के बाद हवा हलकी होगी हलकी उपर उठेगी तो दाप कम होगा प्रेसर कम होगा इसे लोग प्रेसर कहते हैं इसे क्या कहते हैं लोग प्रेसर यहां प्रिफिवी क्या बनेगा लोग प्रेसर लेकिन उसके लेकिन उसके बाद जाकर कहां बैठेगी, 3035 पर बैठेगी, उसे कहेंगे, यह से हाइ प्रेशर होगा, यहाँ पर है पर यह प्रे। होगा अब ध्यान से दिखेगा अब मैं जो कहना चाहरा हूं हवा हमेशा उच्छवाई डाप से निम्नवाई डाप के तरफ चलती है अब हवा इधर से यहां चलेगी और उत्तरी गुलार्द में हवाई अपने दाएं घुम जाती है जब कि दचनी गुलार्द में हवाई मुझेगा ध्यान समझीएगा अब जब यहां पे हाई प्रेसर होगा हवा का दाब बढ़एगा बिदिबाद बताएगा हवा का प्रेशर बढ़ेगा अब जल्यान समुद्र में पहुशता था 30-35 डिगरी के पास पहुशता यहां पर हाई प्रेसर है तो जब हवा का दाप पड़ता तो नाव डगमगाने लगती नाव क्या होती डगमगाने लगती नाव दूबने लगता उससे बचने के लिए जो उनके नाव पर उनके पानी वाले से आगे जा सके इसलिए 50-35 डिगरी कंट टै अस्वा च्छांश कहते हैं क्या क्या है है अस्वत चांस घ्षछ वाला चांस कहते हैं और यह आप गोडे वाला चांस ढया दो प्रसंद आप दर सुनीयों कि इसए अस्वत भैंड डेंगे क्यों कि यह यहाँ अपने घौन सब्सक्राइब करने के लिए अफ्रीका भाराज चाइना जब आते थे तो समुद्री मार्ग से आते थे तो समुद्री मार्ग से जब वो 30-30 से आगे बढ़ते थे तो हवाएं किधर चलती थी किधर चलती थी जब नाओ की गती तीब रहो जाती थी उन्हें व्यापार करने में आसानी होती थी इस लिए इसे व्यापारिक पहुन भी कहते हैं ध्याव जो देखेगा व्यापारिक प समझेगा वे हवाय जो तीस पांती से लेकर जीरो पर चलती है माने उपारिक हवा तो ब्यापारिक हवा के लियर हो क्या दोनों टॉपिक क्लीर हुए मैं आगे को आग bé घुबे इसलिए इस जांस को नाम से जाना दा है ठेक सब्सक्pel सब्सक्रम और पिसे नाम से पोकारते आहें ऊफोरम उच्फप उच्छ बनाए हाउर्ष एक हार्स लेटिटिट्फ आफ ग NASCAR चलियर इसक़ विकल्ब क्या होगा इसका हाट उत्तर क्या होगा हास लेटिटूड कॉंसेट क्लियर आपके हैं अगर आपको समझ में आ रहा हो हम ठेक ठाक पढ़ा रहे हैं इस वीडियो को सभी को सेर कर दीजेगा और लाइक नहीं किया अपने लाइक जरू कर दीजेगा अगले पश्णिकी तरफ हम बढ़ते ह है ठीक है और रेस से घोड़े रेस में अच्छे लगते खेत में नहीं अगला है उच्छतर तुंगता उच्छतर तुंगता पर वाय मंडली ताप के बढ़ने को क्या कहा जाता है अच्छतर तुंगता उच्छतर तुंगता इसको क्या कहते हैं छोब मंडल में अगर छोब मंडल की बात करें छोब मंडल में सामानत ताप मान के बीपरीथ थंडी हवा की परत गर्म हवा की परस से धकी रहती है छोब मंडल में सामानत ताप मान के बीपरी थंडी हवा की परत गर्म हवा की परत से धकी रहती है जिसे ताप का तापोत करमण होता है क्या होता है तापोत करमण होता है तापो करमाण होता है क्या होता है ताप तो कमन की रुप में जाना जाता है और तापो करमाण की वज़े से बादल का निर्माण होता है इसी की वज़े से बादल का निर्माण होता है ध्यांस निएगा छोग मंडल में ठंडी हवा की परत गर्म हवा की परस्टे रखी रहती ह ध्यान से देखेगा, क्यूं? क्यूं होती है, जैसे हमारी पित्थी भी हो गई, ये ठंदी हवा है, उपर गर्म हवा होगी, क्यूं? क्यूंकि गर्म होने कब बात उपर उठेगी, ठंदी हवा नीचे आएगी, कुछ दिर पहले मैंने एक एक जामपल देखे बताया था, मैं ये हमने बना लिया, कोई बरतन है ये, इस बरतन हमने पानी भर दिया, बरतन हमने क्या किया? पानी भर दिया, जब पानी भरने के बाद नीचे हमने आग जलाई, नीचे क्या कि हमने? आग जला दी, जब आग जलाई, घटना क्या घटेगी? पहले ये पानी गर्म होगा, न तब तक चलती रहती है जब तक पूरे बतन का अतापमान एकस्तान हो जाए यही चीज हमारे वाई मंडल में होती है आप ठंडी में पानी पीडिये जिसे ठंडी के मौसम है एक ग्लास गरम पानी का रखी हल्का गुरूना कुछ दर बात पीते हैं उपर का पानी गर्म होता न कि उचतर तुंगता पर वाई मंडली ताप के बढ़ने को क्या कहा जाता है इसका मतलब नीचे ठंडी वाई की परत उपर गर्म वाई की परत इसकी वज़य से बाधल का निर्मार वर्सन होना द्रिस्ता में महत्रपून भून का निभाता इसका उत्तर क्या होगा तापोत क इससे ब्रुत कमण का नियम कहते हैं उचायी पर बढ़ने के साथ तापमानग बढ़ने की जगए घटता है यह वही नियम बताता है माने नीचे ठंड़ा हुपर गर्म ठंडी हवाकी परतों को गर्म हवाकी परते दवा करकते हैं जिसकी वज़िश हमारे बादल का निर्मा तेक्त की तरफ बढ़ते हैं अगला पश्म वाई की आदर्टा किस पर निर्भर करती है बताई आपमान पर अस्थान पर मौसम पर किस पर निर्भर करती है किस पर मैं बताऊं कि जब आला दीज आ जाए तो लगवर 80% सही होता है देखें इसका उप्रिक आपने सही बता है आला दीज होगा कैसे होगा याद रखेगा आदता से तात पर वायू में जलवास्त की मात्रा से लिख लीजेगा आदता से तात पर जलवास्त की मात्रा से वायू में जलवास्त की मात्रा से है आदता जलवास्ती करण संगनी करण पर निर्भर करती है जो मुक्यत है तापमान पर निर्भर है जबकि तापमान मौसम और अस्थान दोनों पर निर्भर होता है इस प्रकार वायू की आदता न एक चोड़ा सा प्रश्ण हम पूछना चाहेंगे कि यदि कपड़े को धुलने के बाद बरसात की मौसम में सुखने के रखा जाए और एक ठंडी की मौसम में तो कपड़ा किस मौसम में जल्दी सुखेगा ठंडी में या बरसात में जबाब दीजेगा कि समान कपड़े की मात्रा को धुलाई करने के बाद अगर उसे रखना चाहें तो किस मौसम में जल्दी सुखेगा बरसात में या ठंडी में कि बताइए जवाद दिए बहुत सरल सवाल पूछा हमने लिए चलिए बहुत सरा लोग बरसात बता रहे हैं आए ध्यांद देखते हैं बरसात गलत है ठंडी में होगा क्यों होगा आए सारी बातों करते हैं हम समझाते हैं जब हम कपड़ा धुल कर रखते हैं तो कपड़ा सुकता कैसे पता है कपड़ा के पर जब जैसे कपड़ा हमारी यह कपड़ा है हमारा तो जब हवा चलती है तो हवा जब कपड़े में पड़ती है तो कपड़े की जलवास पर उसे खीच लेता है जब कपड़े की जलवास खीच लेता है हमारा कपड़ा सोग जाता है लेकिन होता क्या है वास्तों में आई उस बात को ध्यान में देखते हैं जि जब जलवास की मात्रा बढ़े आती है, सूर केणे आने के बाद वापस नहीं जा पाती है, हिर्टिम पौर बढ़े आती है, जिसके हम कहते हैं, उमस बहुत हो रही है, खोब पसीना होता है, गर्मी सहलेंगे, लेकिन उमस नहीं सहा पाएंगे, उमस ज्यादा होती है, जब कि उदान मैं आपको दूँ, कि आपने भी देखा होगा, कि जब हमारे बर्शात होती है, हिमिडिटी को हिंदी में आदता कहते है, आपने सुना होगा, जो हमारे बर्शात होती है, लगता है बारिस होगा क्या, तो बारिस होगा, ये गर्मी से कैसे, क्योंकि वायु मंडल में तब आदता नजदीक आजाती है, humidity नजदीक आजाती है, जिसके उज़े temperature पढ़ जाता है, हम कहते हैं, बहुत गर्मी लग रही है, लगता है वार्शी होगी क्या, सुना आपने, सुना आपने, यह कहानी कि लगता है, बारिस होगी क्या, बहुत गर्मी लग रही है, लगता ह कोई दिक्कत कोई डाउट है कि अगर परिच्छा में प्रशना आएगा तो ठंड लगा येगा अब कोहरा वरास नहीं जानते हमने प्रश्णा आपको बता दिया आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्णी की तरफ अगला है किसके ऊपर ताप तिवर्ता पूर्ण बढ़ता है ब है जवाब दीजिएगा है कि अगर जवाब दीजिए कि इसके ऊपर है कि अगर देखिए मॉय मंडल की बारे में बात करें तो सबसे नीचे क्या होता छूब मंडल धांध़ द्यांदभी दिखेगा सबसे नीचे ऊता चोग मंडल में उचाई पर जब जूज चोमंडल ऋचाई पर जाते है ताप मान कम होता है हैं सम्टाप मंदल में जाएंगे टमप्रेचर लगवक बराबर होगा बुपर फॉपर जाएंगे आयन मंडल लगभक समान मध मंदल में सबसे निन तम पॉण लेकर उसके बाद जैसे डायाम ताप बाल लृता चाहता है अिए ड़ाइग्राम से दिखेगा है छोब मंदल में उच्छाई बढ़ने जाने साथ तापमान कम हो रहा है जैसे हम सब मंदल में आते हैं सम्माने बराबर आप माने तापमान क्या होगा एक उसके बात कहा पोच अइन मंदल में तो मंदल क्या होगा हलका सा बढ़ेगा हलका सा बढ़ेगा संता मंदल में सबसे नियुंतन तापमान मद्य मंदल में पूरे वायु मंदल का सबसे नियुंतन तापमान मद्य मंदल में और मद्य मंदल के बाद जैसे ही उपर जाएगा मद्य मंदल हो गया थोड़ा से उपर जाए जाने के बार अनंतिकाल तक बह tą जाएगा इसका सबसे दिखेए गांग कि आप मंदल के तरफ जाएगा कॉंसेप्ट के हैं यहां से प्रस्ण और उर पूछेगा यहां पेप्रस्ण पूछ दिया कि सबसे ज़्यादव तीवर्ता-पुर्वरता है किस मंडल में और हम पुछिवरेगा हमारे वायू मंडल में सबसे कम तापमाण किस मंडल में जबाद दीजिका किस मंदल में है जल्दी जवाद दिजएगा किस मंदल में है किस मंदल में हमारे पिठवी का सबसे नियुंतम तापमान होता है मद्य मंदल सही जबाब मद्य मंदल में हमारे वायू मंदल का सबसे सबसे कम तापमान होता है हमारे पूरे वयु मं क्या करें हैं मैं लाइब रहता हूं खाना खारा हूं बैठा हो पढ़ रहा हूं लगाता लोग करते हैं आप कॉल करने से बचा करिए आप भी जरुत पड़ा करें मैसेच छोड़ा करिए हम इंसाने हमारे पास 24 गंटे का समय होता है अप लगाता और कॉल करते हैं यार हमारे पास दिन के 24 गंटे होते 24 गंटा दो मिनिट नहीं होता आप लोग समझा करें इस बात को ध्यापक होने जा रहे हैं अधिकार होने जा रहे है दो और जिग आ रहे हैं तो चेलिए एंगे बटते हैं आगे शूपर टे bubbles pepp 누 अपर przandel कि अगर पड़ा चलास आपको जोईन करने हैं अगर आप अप्ड़ रहा है तो सभी नहीं पड़ रहा है तो कोई बात ठीक है अगर आपको बहत्ता लग रहा है इलेनी बिद्रुगे सा जोड़ना है जो जुड़िएगा कल से 10 सुबह में 9 10 सी 11 11 से 12 जीएस की दो सक्षन चेलेगी मेरे दोरा पढ़ाया जाएगा पिट क्लास में आप लोग को मिलता रहेगा ठीक आगे बढ़ते हैं अगले सब्सक्राइब यहां पर है कि वायू मंडल में ट्रोपो स्पेयर के ऊपर कौन सी परत पाए जाती है मतलब क्या होता है कि करेंड रफेर के लिए आथ थोड़ी से बिलम हो गई और साथ कल भी भी बिलम होगा कल के बाद से स्टार्ठंट होगि है फिशatz लिखा जा रहा है वो इसलिए हैंड डेम है इसमें क्या होगा फिट्रोपो ज्ल़ को सब्सक्राइब कहता है क्या कहते हैं फिरफोड मंढल परिवरतन मंडल कहते हैं फिरा समताब मंडल आता है कि यह मध्य मंदल हो गया कि यह बहिर मंदल हो गया अब अपने आप स्वाश्च हो गया कि छोब मंदल को उपर समताप मंदल ही आता है थीक है उआ हो तो जूनियर गुरी जूनियर का इक्जाम सीटर में पास है तो जूनियर का पास है प्रामरी का पास से प्रामरी का दिया ठीक है अगले परशनी की तरफ बढ़े समझना आ गया चलिए आगे बढ़ते हैं आप लोग लाइक सेयर कर दिया कर यार आप लोग इतना तो कर सकते हैं उस चक्रवात को क्या नाम दिया गया था जिसके काल बांगलादेश उजड गया जवाब द आप अगे पता है अगे अगे इसमें चक्रवात एस आई डी आर है एस आई डी आर नाम उसका रखा गया था और यह बंगलादेश नप्तक का सबसें शक्रवात रहा है यह पंद्रह नॉम्मा दोजाट साथ को आया था इस विसर्ट प्राक्रितिक आपदा में लगभग उन सफर सिम्सन सफर सिम्सन के नाम से जाना जाता है सफर सिम्सन पैमाने पर चक्रवात की सेनी को पांच में रखा गया था सफर सिम्सन यह हो जाएगा सफर सिम्सन के नाम से रखा गया था ठीक है तो यहाँ पर इनके दिकल्प में समर्सिंसन को इस दिकल्प ही नहीं दिया इ इसलिए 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 इसका उत्तर जो होलागा यहां पिनुने shortcut में लिख दिया सिद्र के में CDR को इन्होंने गलत लिख दिया सिद्र ये गलत लिख दिया इन्होंने दूसरा नहीं होगा SIDR होता है क्या होता है साइडर होता है साइक लिजेगा आगे बढ़ते हैं चक्रवात का बाता है लो ऊइधा कर्वात का बेदा जवाब दीजएगा ह久 को ड़ी है है जाप दीज़ेगा है हुआ है ईनिग जर्षा कर्वात का बाता है लेगे चक्रवात को एक लाहने मंगर हम लोग समझेना चाहिए, भोस समझेते हैं, जो चक्रवात होता है, चक्रवात बीच ऐसी तरह चलता है, बीच में इस तरह से, क्यूंकि इसका सबसे बड़ा कारण क्या होता है यहां पर यल्पी होता है यहां पे यच्पी होता यच्पी तो हाइफ्र icon है उन अगर प्रश्ण पूछ दिया जाए कि चक्रवाद की चच्छु क्या होती है इसमें तो नहीं पूछा है विडियो की नोट सभी कुछ दिन के बाद मिलेंगे ठीक है यह नोट साब को मिलेंगे और online class के नोट सभी आप कुछ दिन बाद से मिलेंगे याद रखेगा जो चक्रवाद की चच्छु पुषता है चक्रवाद की आँख पुषता है चक्रवाद की चच्छु आँख हमेशा चक्रवाद की मध्य में होता है याद रखेगा चक्रवाद की चच्छु होती है चक्रवाद की जो आँख होती है वह हमेशा सदेव चक्रव मिली बार में नापते हैं किसमें नापते हैं मिली बार यंबी में नापते हैं यह होता है वाइदाब की मापने का पैमाना यूनिट कि ठीक कि आगे बढ़े हैं मिनी बार ठीक है इसका उत्तर क्या होगा जब केंद्र में निम्दाप और चारो उच्छवाई दाप होता है तब तो क्योंकि इधर की तरफ क्या होगा फ्रेसर होगा जैसा कि मैंने बता दिया але आद मिन आपको अपको सब्षक्राजान करना जाहिंगा दो성 कि यह भूगोन के लिखे जा रहे है सुपारटे चाहरे यह नोड़त क्लास अव्लोंह को सबसे नोट्स लिखे जा रहे हैं यह लोग अभी कुछ दिन के बाद से मिलेंगे तो अभी इंद्यार करना होगा नोट्स के लिए नोट्स से जब मिलना शुरूगा आपको सुचित किया जाएगा ठीक है अभी धिरते करके थोड़ा-थोड़ा काम होगा नजी एकी दिन तो होगा अगे बढ़ते हैं अगले प्रशन की तरफ अगला प्रशन क्या है अच्छे खतम आज इसी के साथ आपका सेशन खतम हो गया 49 प्रशन ही थे प्रामरी टेट कल से स्टाठ है अपर प्रामरी भी स्टाठ है अगर आप लोग को ओनलाइन क्लास जोरेन करना मोश्रोल कम एक दो दिन की दिक्कत खतम हो गई कल से सारी क्लासेज हो जाएगी इसके बाद हम सुपर्टेट की एक सेलबस की बाक्षा करेंगे उसके तुरंद बाद हम और आप दोनों लोग मिलते हैं और मिलने के बाद एक नाए मिसन के तरह बढ़ते हैं अभी कितना बज़रा है साड़े नौ से दस सुपर्टेट के सेलबस की बचाचा करते हैं और दस बज़ेश लेकर हम इसकी अगली से लिएकर आते हैं समय धान की ठीके फिर दोन क्लास अगर आप जोइन करेंगा आपको दीवेश्ट है हम मैट का सवाल देखें अकेले इंसान हम क्या क्या करें लेकिन हम जल्द ही आपके लिए सबसे बेतर करने का प्रयास कर रहे हैं मैट कल से हम टाइम टेवल से ही आएंगे और टाइम टेवल आपको टेलीग्राम पर जाएगी टेलीग्राम पर जुड़े रहेगा विक्ति जैसे हम लाइव आते हैं पहले लिंक हम टेलीग्राम पर ही देते हैं और टेलीग्राम एप स्टॉल करेगा सच करेगा दुर्गेश्चर ठीक है 35 पर फी हमने रखा है तो आप जूड़े रहेगा फिर पांच मिनट की हमने क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर नहीं बता यह विए अभी किसी का प्रस्ण आरहा है हमने प्रस्ण नंबर 31 का जवाब नहीं बताया क्या था जी 31 क्या था अच्छ है यह थाए तो जी लिए चार और सबसे कम उचाई किसकी है बताइए वह इसका उत्तर क्या है नीनो मोडो की प्रास्ट नबर 31 का जबाब है नीना मोडो की यह सब यह आप भुमद्र रिखी भुमद्र रिखा के पास जर्म लेती हैं नहीं जर्म लेता इसका उत्तर होगा यह तापन से भुमद्र पिसके संब्न दीते जब कि यह तीनों नहीं है यह अकेला है कि हुआ है कि कॉंसेप्टियर नोट की बन जाएगे ताव को सुझित किया जाएगा इसीक साथ आप सभी को बहुत धन्यवाद वेश्टाफ लक्ट जाइंद जावारत इसके बाद हम दुबारा मिलते हैं सेलवत के साथ तीस ही बताएं अरे या तीस ही बता दे तीस क्या था यार अरे या तीस में ये बताईए हमने आपको बताया है छो मंडल मुचाई पर बढ़ने के साथ 165 मीटर उपर जाने पर तापमान कम न होता है जब हम 165 मीटर उपर की तरफ जाते हैं पैडाम सरूप एक डिगरी सेलसि अफ्लाइं क्लास आप सेंट्राप आगे पूछें आगे बढ़े चलिए इसके बाद में समय दान के लिए तब तक के लिए वैस्टाफ लग जैहिन जैवार ठीक है चलिए सब चलते हैं